Hi friends, welcome to e-pharmacy study दोस्तों जैसे कि मैंने कहा था सारे के सारे जो important topics होगे first year, second year diploma से इन सारे topics पर जो है मैं video बनाने वाला हूँ तो इसका जो है first video पहले आ चुका है और आगे भी बहुत से इस series में video आने वाला है तो आप सही की request होगी कि channel को subscribe करने के साथ सद बेल आइकॉन भी इट कर दीजी ताकि आप एक भी विडियो मिस ना करें और आपका एक भी मार्स के आपर कम ना हो तो चलिए आज का जो टॉपिक है जैसे कि आपको पता चल चुका होगा जो कि हार्ट जिलेटिन कैप्सूल एंड सॉब्ट जिलेटिन कैप्सूल इन दोनों का डिपरेंस तो इस डिफरेंस में जो आप अगर 6 पॉइंट लिखते हैं फिर भी आपके तीन मार्के आपर फिक्स हो जाते हैं बिल्कुल इंपोर्टन यह है हर साल यह आप पर पूछा ही जाता है और यहाँ पर एक इंपोर्टन चीज में आपको पता दू कई पार अगर आप सेशनल्स के बात करें तो HGC और SGC इस तरह के अबरिवेशन भी इसके लिए यूज किये जासे है HGC मतलब हार्ट जिलेटिन कैप्सूल और SGC मतलब सॉब्ट जिलेटिन कैप्सूल तो यह दोनों आपको बिलकुल दहन में रख लेना होगा उच्छे लिए बीना हम वक्त कर देते हैं हमारा डिफ्रेंस तो हम देखेंगे हार्ट जिलेटिन और साइड बैसाइड देखेंगे soft gelatin तो जो heart gelatin capsule होती है जो कि हम generally use करते हैं आपने कई बार इसे swallow किया होगा और फिर किसी और को यहाँ पर लेते हुए देखा होगा तो और जो soft gelatin होती है वो मतलब यह बहुत कम दिखती है जो कि होते है vitamin E capsule जो आती है या फिर फुदी नारा की जो green color की capsule पहले आती थी वो थी soft gelatin capsule तो heart gelatin capsule में जो पहला point आता है वो है it has two piece जिसके आप यहाँ पर image देख पा रहे होगे इसे एक जो है मतलब large इसकी body होती है और short उपर छोटी से एक cap होती है और अगर soft gelatin के हम बात करते हैं तो यह one piece में होती है और मतलब completely seal होती है hermetically seal होती है यानि कि कही से भी आपको break दिखेगे नहीं या फिर कही से भी आपको joint यहाँ पर नहीं दिखेगा जो second difference यहाँ पर आता है वो है powder drug और pellet coated with the drug are encapsulated यानि कि जो powder drug है या फिर जो pellets है drug के वो capsule में N capsule किये गया है यानि capsule के shell में pack किये गया है अगर हम बात करते हाट gelatin की तो पर अगर soft gelatin की बात करें तो liquid या फिर semi liquid या फिर unstable substance वो जो है वो यहाँ पर soft gelatin में fill किया जाता है देखिए यह बात द्यान रखने जासी है जो hard gelatin है उसमें hard gelatin तो यहाँ पर hard product यानि कि powder, pellet इस तरह के चीज़े जो है आपको capsule के अंदर दालनी मिलेगी और soft की अगर बात करते हैं तो यहाँ पर liquid, semi liquid यानि कि semi solid या फिर unstable substances यह जो है soft में हम बरते है जो third difference आता है वो है gelatin in hard form is used अब अगर हमें hard gelatin बनानी है capsule तो जो gelatin है वो hard form में ही हमें use करना होगा और अगर soft हमें बनानी है तो soft या फिर molten gelatin जो है हम इसमें use करते हैं मतलब यह सारे के सारे difference आप नाम पर से ही लेख सकते हो तो जो next difference यहाँ पर आता है वो है capsules are sealed after they are filled to ensure that the medicament may not come out from the capsule due to rough handling अब hard gelatin में यह point था यानि कि जो capsule है वो पहले fail की जाती है फिर इसे seal किया जाता है और इस तरह सी इसे pack किया जाता है कि जो rough handling यानि कि जो further handling होगी capsule की उसमें जो है medicament बाहर ना आए और अगर soft gelatin के हम बात करते है तो filling and sealing of a gelatin capsule are done in combined operation on machine इसमें जो है यानि कि एक मतलब single piece होने के कारण तब ही filling होती है और तूरण बात sealing हो जाती है मतलब एक की साथ जो है combined process में दोनों कामियाँ पर हो जाते है और जो last difference यहाँ पर आता है hard gelatin capsule जो है 8 different type में available है इसकी sizes जो है बहुत vary कर सकती है और soft gelatin है उसमें कोई specific size नहीं है तो यह सारे के सारे जो difference है hard gelatin and soft gelatin में जो कि मैं आपको बता दिये है तो यहाँ पर आपकी तीन बार easily fix हो जा रहे है अगर आप यह वीडियो दो तीन बार देखकर यह सारे के सारे याद कर लेते हो तो तो बस यह वीडियो यही तक थी आपको अगर लगता है आगे भी मैं इसी तरह की वीडियो बनाओ तो इस वीडियो को share जरूर कीजिए और